जी आयोकसर जिस पकार से कुछ समय पहले जो की कॉंट्रेक्टर्स दौरा विरोध किया जा था पानी के लिकेज के कॉंट्रेक्ट को लेकर तो उस पर स्थगेती लाई गई है या फिर उसे रद्द किया गया है इसके बारे में जानकरी जाना चाहेंगे देखिए उलासनगर सिटी में महानगर पालिका की तरफ से हर साल पानी पुरटा विवाग में कई काम की जाते हैं जिसमें कुछ चोटे चोटे काम होते हैं जैसे लिकीजेस निकालना होता है या और इस तरीकी के काम चोटा चोटा पाइप दालना होता है तो ऐसे काम की जाते हैं और इस पर करोणों रुपे खर्चा भी होता है और इसमें कई लोग काम लेते हैं ठेकेदारों के संख्या भी काफी है और यह संख्या इंपर मॉनिटर करना प्रशासन के लिए दिक्कत हो जाती कई बार और इसलिए फिर कुछ एक साल पहले तकरिवन निन्ने लिया गया था कि यह इतने मल्टिपल ठेकेदार रहने के बजाए यह क्या दो एजनसी तायर किये जाए या तीन एजनसी इस तरीकी का परस्ताव आया था और उसके अनुसार एक बार दो एजनसी सपाउट करने का टेंडर भी निकला था और फिर उसको पर रिस्पांस नहीं आया तो टेंडर रद्द हुआ था उसके बाद हमने एक एजनसी वाला टेंडर निकला थो कुछ दिनों पहले और उसकी प्रक्रिया चालू थी उसमें प्रिबीड भी हमने लिया था और प्रिबीड में बहुत सारे लोगों ने पाडिसिपेट किया था उसमें कुछ अब्जेक्शन उन्हों ने लिये थे कुछ सुजाओं उसमें दिये थे और बड़े पैमाने पर उस पर सुजाओं भी आये थे अब्जेक्शन भी आये थे उसके अलावा बहुत सारे ठेकेदार जो है महानगर पालिके के सामने इन्होंने धन्य अंदोलन भी शुरू किया था और यह सभी बाते को मद्य नजर रखते हुए और इसमें जो पॉइंट्स उसमें रिज किये गए थे इन सब बातों को डिसाइड करने में काफी टाइम भी लगने वाला था इस सब बातों को देखते हुए ओ जो एक एजनसी वाली जो एक एजनसी की जो परक्रिया थी वह हमने वो रद प्रशासन फिर्शे इस टेंडर के उपर नजर रखेगा देखिए कैसा है महानगर पालिका के हिद के हिद में काम करना है हमारा करते हुए जो प्रस्ताव हिद कारिये होगा तो उसको उसको इंप्लेमेंट करना जिम्यतार भी बनती है अभी इस पर कोई निलने अभी तब है कि इसको दो में लाएंगे तीन में लाएंगे चान में लाएंगे क्योंकि जो सजेक्शन या अब्जेक्शन हमको प्राप्त हुए थे या जो निवेदन हमको प्राप्त हुए थे कुछ पॉलिटिकल पक्षों के तरब से भी हमको कुछ निवेदन प्राप्त हुए थे इ